मोदी सरकार ने 300 यूनिट फ्री बिजली देने के लिए पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना 2024 शुरू कर दी है। इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक घर में सोलर प्लेट लगाए जाएंगे, यानी कि सोलर पैनल लगाकर हर महीने 300 यूनिट फ्री बिजली दी जाएगी। पीएम सूर्य घर योजना के अंतर्गत आप ऑनलाइन फॉर्म भर के आप अपने घर पर सोलर पैनल लगवा सकते हैं। तो साथियों जल्दी से कमेंट करके बताएं, क्या आप भी अपने घरों की छत पर सोलर प्लेट लगवाना चाहते हैं, यानी कि सोलर पैनल पीएम सूर्य घर योजना के अंतर्गत लगवाना चाहते हैं, जिससे आपको 300 यूनिट बिजली मुफ्त में मिलेगी। प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत हर महीने 300 यूनिट बिजली बिल्कुल फ्री में मिलेगी और इसके लिए केंद्र सरकार 75,000 करोड़ से अधिक के निवेश वाली इस योजना से 1 करोड़ घरों में सोलर प्लेट लगवाए जाएंगे। यानी कि प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना का नाम अब प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना हो गया और इस योजना के अंतर्गत 1 करोड़ परिवारों के घरों की छत पर सोलर प्लेट लगाए जाएंगे। सौर ऊर्जा के क्षेत्र में केंद्र सरकार की पीएम सूर्य घर योजना यह सबसे बड़ी योजना है और इस योजना के अंतर्गत पूरे भारत में 1 करोड़ घरों पर सोलर पैनल लगवाए जाएंगे। सोलर प्लेट पीएम सूर्य घर योजना के अंतर्गत लगाए जाएंगे। ऑनलाइन फॉर्म बिल्कुल फ्री में भरा जाता है और ऑनलाइन फॉर्म भरते समय में ज़्यादा डॉक्यूमेंट की भी जरूरत नहीं है। हम केवल एक अपने बिजली के बिल से ही पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत हम ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे अपने मोबाइल से, लैपटॉप से, डेस्कटॉप कंप्यूटर से कैसे भर सकते हैं, ताकि हमें भी पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत हर महीने 300 यूनिट फ्री में बिजली मिल सके। पीएम सूर्य घर योजना की घोषणा माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने मुफ्त बिजली के छत पर सौर ऊर्जा योजना यानी कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना शुरू करने की घोषणा कर दी है। इस योजना के अंतर्गत निरंतर विकास और लोगों की भलाई के लिए हम पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना शुरू कर रहे हैं। 75,000 करोड़ रुपए के अधिक के निवेश वाली इस परियोजना का लक्ष्य है हर महीने 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली प्रदान करना है और 1 करोड़ घरों को रोशन करना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत सब्सिडी दी जाएगी और सीधे लोगों के बैंक खाते में डीबीटी के द्वारा भेजी जाएगी। भारी रियायत बैंक ऋण तक केंद्र सरकार यह सुनिश्चित करेगी कि लोगों पर लागत का कोई बोझ ना पड़े। सभी हितधारक को एक राष्ट्रीय ऑनलाइन पोर्टल से जोड़ा जाएगा तो आगे सहूलियत प्रदान करेगा। इस योजना को जमीनी स्तर पर लोकप्रिय बनाने के लिए शहरी स्थानीय निकायों और पंचायतों को अपने अधिकार क्षेत्र पर सौर प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। साथ ही इस योजना से अधिक आय, कम बिजली बिल और लोगों के लिए रोजगार सृजित करना इस योजना का भी मुख्य उद्देश्य है। पीएम मोदी जी के द्वारा सौर ऊर्जा निरंतर प्रगति को बढ़ावा देने के लिए सभी आवासीय उपभोक्ताओं, विशेष रूप से युवाओं से आग्रह किया गया कि PM Suryaghar dot G O V dot in पर आवेदन करके पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना को मजबूत करें, ताकि आपके घर पर सोलर पैनल लगाकर आपको 300 यूनिट फ्री में बिजली मिल सके।
तो साथियों, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत केंद्र सरकार 75,000 करोड़ रुपए खर्च करेगी और 1 करोड़ घरों पर सोलर पैनल लगवाए जाएंगे और 300 यूनिट हर महीने बिजली फ्री दी जाएगी। अब हम आपको बताते हैं कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत हम ऑनलाइन फॉर्म कैसे भर सकते हैं। ऑफिशियल पोर्टल की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो साथियों, अगर आप भी अपने घर की छत पर पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत सोलर प्लेट लगवाना चाहते हैं तो इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा और ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरा जाएगा अभी हम आपको बताने वाले हैं। अभी तक हमने आपको बताया कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना क्या है। तो यहाँ पर आपको एक कैलकुलेटर भी मिलता है, इससे आप ये कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपको कितने रुपए खर्च होंगे, यानी कि आपके प्रोजेक्ट पर कितने रुपए लगेंगे, कितने रुपए आपको सब्सिडी दी जाएगी और कितने रुपए आपको पेमेंट करना होगा। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत ऑनलाइन फॉर्म भरने वाले के नाम से बिजली का बिल होना चाहिए, साथ ही उनके नाम से एक बचत खाता होना चाहिए ताकि केंद्र सरकार की पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत जो सब्सिडी दी जाएगी वो डायरेक्ट अकाउंट में दी जाएगी। तो यहाँ से आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपको कितने रुपए का प्रोजेक्ट होगा और कितने रुपए सब्सिडी दी जाएगी। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना सब्सिडी कैलकुलेटर की लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहले यहाँ पर अपने राज्य का नाम सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में कैटेगरी में रेसिडेंशियल सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में आपके बिजली का बिल हर महीने कितने रुपए आता है यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। हमने यहाँ पर उदाहरण के तौर पर दो हजार रुपए टाइप किए हैं, कैलकुलेट करते हैं। जैसे हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने प्रोजेक्ट की कॉस्ट आ जाएगी और सब्सिडी आ जाएगी और हमें कितने रुपए देने होंगे। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत हम एक किलोवाट से लेकर दस किलोवाट तक के सोलर पैनल लगवा सकते हैं, सोलर प्लेट लगवा सकते हैं। मुख्य रूप से जो हमारा बिजली का कनेक्शन होता है, घर का कनेक्शन, वो एक किलोवाट का होता है। तो अगर हम एक किलोवाट के सोलर पैनल लगवाते हैं तो कितने रुपए कॉस्ट होंगे, तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं। अगर हम एक किलोवाट का सोलर पैनल लगवाते हैं, हमारा जो प्रोजेक्ट होगा वो सैंतालीस हजार रुपए का होगा और सब्सिडी मिलेगी वो अठारह हजार रुपए मिलेगी और लगभग हमें सत्ताईस हजार रुपए का पेमेंट करना होगा। तो अगर आप पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं तो एक किलोवाट पर आपको अठारह हजार रुपए सब्सिडी दी जाएगी और एक किलोवाट से लेकर दस किलोवाट तक के सोलर पैनल हम अपने घर की छत पर लगवा सकते हैं। तो इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि आप अगर एक किलोवाट का सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं तो कितने रुपए कॉस्ट होगा, कितने रुपए सब्सिडी मिलेगी और रूफटॉप के लिए कितना एरिया चाहिए, हर दिन कितने रुपए की बचत होगी और साल के कितने रुपए बचत होगी, यहाँ पर आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। आप जो सोलर प्लेट लगवाएंगे उसकी 25 साल की गारंटी होगी, यानी कि 25 साल में कोई भी खराबी हो जाती है तो आपको एक भी रुपए खर्च नहीं करना होता है। तो साथियों, अब हम आपको बताने वाले हैं कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत अगर हम अपनी घर की छत पर सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं, रूफटॉप सोलर लगवाना चाहते हैं, तो इसके लिए हम ऑनलाइन फॉर्म कैसे भर सकते हैं।
ऑफिशियल पोर्टल पर यहाँ पर आपको मिलता है अप्लाई फॉर रूफटॉप सोलर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले हमें एक रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर हमारा रजिस्ट्रेशन पहले से है तो हम लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं है उनका सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत रूफटॉप सोलर के लिए रजिस्ट्रेशन करते समय यहाँ पर दो स्टेप दिए गए। पहले स्टेप में यहाँ पर राज्य का नाम, डिस्ट्रिक्ट का नाम और उसके बाद में हमारे घर पर जो बिजली का कनेक्शन है वो कौन सी कंपनी का है या फिर कौन सी यूटिलिटी का है, तो यहाँ से हमें सेलेक्ट कर लेना है। और अगर आपको ये नहीं पता है कि आपका बिजली का कनेक्शन है वो कौन सी कंपनी का है, कौन सी यूटिलिटी का है, तो आपका जो बिजली का बिल है उसमें सबसे ऊपर जो नाम दिया गया है उसी कंपनी का आपका बिजली का कनेक्शन है। उसके बाद में यहाँ पर कंज्यूमर अकाउंट नंबर दिए गए हैं, तो हमारा जो बिजली का बिल है उसमें कंज्यूमर अकाउंट नंबर मिल जाएंगे। कंज्यूमर अकाउंट नंबर टाइप करने के बाद में नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत रूफटॉप सोलर का रजिस्ट्रेशन करते समय दो नंबर स्टेप ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर टाइप कर देना है, उसके बाद में मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजना है, ओके पर क्लिक कर देना है। मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी है वो ओटीपी यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। अगर आप यहाँ पर ईमेल आईडी टाइप करना चाहें तो ईमेल आईडी टाइप कर सकते हैं, अन्यथा आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं, ऑप्शनल दिए गए। उसके बाद में ये जो टेक्स्ट कोड दिए गए हैं इमेज में, ये यहाँ पर आपको टाइप कर देना है और सबमिट कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों हम सबमिट करेंगे तो फिर से हमसे पूछा जाएगा कि आप सबमिट करना चाहते हैं तो ओके पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे हम ओके पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में फिर से हमसे पूछा जाएगा कि अगर आप मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं, अगर चेंज नहीं करना है तो इमेज के ये कोड टाइप करना है और सबमिट कर देना है। फिर से हमें ओके पर क्लिक कर देना है तो हमारा रूफटॉप सोलर के लिए रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत रूफटॉप सोलर लगवाने का रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद में हमें लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में हमने जो रजिस्ट्रेशन करते समय मोबाइल नंबर टाइप किया है वही मोबाइल नंबर हम यहाँ पर टाइप करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर जो ये इमेज टेक्स्ट कोड दिए गए ये यहाँ पर टाइप करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही साथियों हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हमने जो भी यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप किया है उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी टाइप करने के बाद में लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो लॉगिन पर क्लिक करने के बाद में पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत अगर हम रूफटॉप सोलर लगवाना चाहते हैं तो ऑनलाइन फॉर्म भरने का डैशबोर्ड इस तरह से ओपन हो जाएगा। सबसे पहले हमें रूफटॉप सोलर इंस्टॉलेशन के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरना होगा। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत रूफटॉप सोलर लगवाने के लिए यहाँ पर तीन स्टेप में कंप्लीट करना होगा और यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद में छह स्टेप दिए गए हैं। सबसे पहले फॉर्म को सबमिट करना है, उसके बाद में बैंक अकाउंट डिटेल को सबमिट करना है। तो सबसे पहला स्टेप है मैं रूफटॉप सोलर लगवाने के लिए इंस्टॉलेशन के लिए सबसे पहले मैं एक फॉर्म भरना होगा। यहाँ पर सबसे पहले डिटेल ऑफ अप्लीकेंट यानी कि जिसका भी नाम से हम ये सोलर रूफटॉप का फॉर्म भर रहे हैं उसकी डिटेल भरी जाएगी। यहाँ पर बिजली के बिल में जो भी नाम है, जो भी अप्लाई कर रहा है उसका नाम लिखा जाएगा। उसके बाद में कैटेगरी ऑफ अप्लीकेंट में यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। S C, S T, general, OBC जो भी कैटेगरी है वो कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में पूरा एड्रेस यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। उसके बाद में सिटी का नाम टाइप कर देना है, विलेज का नाम टाइप कर देना है, डिस्ट्रिक्ट का नाम ऑटोमेटिक रहेगा, पिन कोड नंबर यहाँ पर टाइप कर देना है। रूफटॉप सोलर इंस्टॉलेशन का ये दो नंबर स्टेप में इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी डिटेल यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगी। यहाँ पर आपको केवल डिवीजन नेम सेलेक्ट कर लेना, तो हमारे बिजली के बिल में डिवीजन का नाम मिल जाएगा और उसके बाद में सब डिवीजन का नाम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में हमारे जो कंज्यूमर अकाउंट नंबर है, अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं। अगर कंज्यूमर अकाउंट नंबर सही है तो हमें एडिट नहीं करना है। उसके बाद में सैंक्शन लोड इन किलोवाट, यानी कि हमारा जो लोड है वो कितने किलोवाट का है। तो मुख्य रूप से जो हमारे घरों का बिजली का कनेक्शन होता है वो एक किलो वाट का होता है, तो हम यहाँ पर ए वन टाइप कर देंगे, एक टाइप कर देंगे। अगर आपको ये कंफर्म करना है कि आपका बिजली का कनेक्शन है वो कितने किलो वाट का है तो आपके बिजली के बिल में मिल जाएगा कि एक किलो वाट का है या फिर दो किलो वाट का है। तो उसके बाद में अप्लाई फॉर रूफटॉप सोलर के लिए यहाँ पर तीन नंबर स्टेप में कॉन्टैक्ट डिटेल्स दी गए। यहाँ पर मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक आ जाएंगे। हमने रजिस्ट्रेशन करते समय जो मोबाइल नंबर दिए थे वही मोबाइल नंबर रहेगा, वही ईमेल आईडी रहेगा। अगर हम एडिट करना चाहते हैं तो एडिट भी कर सकते हैं। उसके बाद में सोलर रूफटॉप की डिटेल्स दी गई। यहाँ पर हमें कैटेगरी में रेसिडेंशियल सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि ये जो प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत सोलर प्लेट लगाए जाएंगे ये केवल घर पर ही लगाए जाएंगे, तो रेसिडेंशियल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हैं रूफटॉप सोलर के लिए कितने रुपए सब्सिडी मिलेगा, कितने रुपए कॉस्ट होगा, तो यहाँ से फिर से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। और उसके बाद में अगले स्टेप में पूछा गया है कि प्रपोज्ड सोलर प्लांट कैपेसिटी, यानी कि हम अपने घर की छत पर कितने किलोवाट का सोलर प्लांट लगवाना चाहते हैं। तो हम पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत एक किलोवाट से लेकर दस किलोवाट तक के रूफटॉप सोलर लगवा सकते हैं। मुख्य रूप से हम यहाँ पर एक किलोवाट का ही सोलर प्लेट लगवाना चाहते हैं, क्योंकि हमारा जो बिजली का कनेक्शन है वो एक किलोवाट का है। और आपके घर की छत पर पहले से कोई रूफटॉप सोलर लगा हुआ है एक किलोवाट का, दो किलोवाट का, तो वो यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पर लोकेशन सेट करना चाहते हैं अपने घर की, तो लोकेशन भी सेट कर सकते हैं। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही apply for rooftop solar installation का पहला स्टेप है वो कंप्लीट हो जाएगा और दूसरा नंबर स्टेप इस तरह से ओपन हो जाएगा। दूसरे स्टेप में यहाँ पर पिछले छह महीने में से किसी एक बिजली के बिल को यहाँ पर स्कैन करके अपलोड करना होगा। बाकी सभी डिटेल है यहाँ पर हमें भरी हुई मिलेगी, हमें कुछ भी अपडेट नहीं करना है और सेव पर क्लिक करना है। सेव पर क्लिक करने के बाद में फाइनल सबमिशन पर क्लिक कर देना है, तो हमारा apply for rooftop solar installation के लिए फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत हमारा ऑनलाइन फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत रूफटॉप सोलर इंस्टॉलेशन का फॉर्म सबमिट होने के बाद में दो नंबर स्टेप में हमें अपनी बैंक अकाउंट डिटेल है वो यहाँ पर सबमिट करनी होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में हमारी बैंक पासबुक में आईएफएससी कोड मिलेंगे, आईएफएससी कोड यहाँ पर टाइप कर देना है। बैंक पासबुक में जो भी नाम है वो नाम टाइप करेंगे, अकाउंट नंबर यहाँ पर टाइप कर देंगे और उसके बाद में हमारा जो बैंक पासबुक है उसका पहला पेज है जिस पर अकाउंट नंबर दिया गया, आईएफएससी कोड दिया गया है, वो स्कैन करके या फिर फोटो खींचकर यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करके उसके बाद में सबमिट टू MNRE पर क्लिक कर देंगे।
तो बैंक डिटेल्स है वो हमारी सब्सिडी के लिए पूछी गई है कि हमारा रूफटॉप सोलर जो लगवाने के बाद में सब्सिडी मिलेगी वो हमारी इसी बैंक अकाउंट में मिलेगी। तो साथियों बैंक अकाउंट डिटेल है वो हमारी सही तरीके से यहाँ पर टाइप होनी चाहिए और उसके बाद में हमें सबमिट करना है। तो यहाँ पर आपके सभी स्टेप है वो कंप्लीट किए जाएंगे। हमारा पहला स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है, यानी कि हमारा एप्लीकेशन फॉर्म है वो रूफटॉप सोलर कनेक्शन के लिए सबमिट हो चुका है। उसके बाद में बैंक अकाउंट डिटेल सबमिट हो चुकी है। अगला स्टेप होगा फैसिलिटी अप्रूवल, उसके बाद में अगला स्टेप होगा सबमिट इंस्टॉलेशन डिटेल और उसके बाद में अगले स्टेप में इंस्पेक्शन स्टेटस मिलेगा और उसके बाद में अगले स्टेप में प्रोजेक्ट कमिश्नर स्टेटस दिखाया जाएगा और उसके बाद में अगले स्टेप में सब्सिडी रिक्वेस्ट लगाएंगे और उसके बाद में हमारे बैंक खाते में सब्सिडी आएगी। तो साथियों अगर आप पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत अपनी घर की छत पर सोलर रूफटॉप लगवाना चाहते हैं तो इस तरह से आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। इस तरह से सब्सिडी के लिए अपनी बैंक अकाउंट डिटेल है वो सबमिट कर सकते हैं। फॉर्म भरने के बाद में ये बाकी स्टेप है वो ऑटोमेटिक कंप्लीट हो जाएंगे। तो आज हमने आपको बताया कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के अंतर्गत 300 यूनिट प्रति माह फ्री बिजली लेने के लिए हम अपनी घर की छत पर रूफटॉप सोलर लगवाने के लिए ऑनलाइन फॉर्म कैसे भर सकते हैं। उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलेंगे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।